नमस्कार ABPLIVE में आपका स्वागत है। मैं हूं नीरज श्रीवास्तव और हम पहुंचे हैं आज फिर जो है रामघाट पे। और ये देखिए आप पीछे पहले नज़ारा आपको दिखा देते हैं, जो राजघाट का पुल देख रहा दिख रहा है। डेंजर लेवल राप्ती जो है वो पार कर चुकी है और सामने गोरखनाथ घाट देखिए, ये आपको पूरी तरह से लेवल हो गया है, बराबर पानी आ गया और फ्लो भी काफ़ी अधिक है। लेकिन इधर आपको तस्वीरें दिखाते हैं जो बहरामपुर का जो ये दक्षिणी बहरामपुर का जो इलाका है, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा पानी आ गया है गांव में। और यही वजह है कि यहाँ पर अब जो परेशानियाँ हैं, दुश्वारियाँ हैं लोगों की शुरू हो गई। क्योंकि पीछे तक आप देख सकते हैं, बहुत दूर तक भी आप देखेंगे तो मकान पानी से डूबे हुए हैं। और ये समस्या जो है हर साल जब बाढ़ आती है तो लोग यहाँ के लोगों को इस समस्या से दो चार होना पड़ता है। लेकिन जो सबसे ख़ास बात है वो ये है कि छोटे बच्चे हैं और बच्चों को जो सांप हैं, बिच्छू हैं, उनका खतरा और इसके साथ ही जो रोज़मर्रा के जो ज़रूरत के सामान हैं उन्हें ले आने और ले जाने की दिक्कत, इन सब चीज़ों से बचने के लिए लोगों को यहाँ से पलायन करना पड़ा। आप देख सकते हैं सामने जो आपको घर दिखाई दे रहा है, ठीक सामने इस घर में आप देखिए यहाँ पर आपको ताला लगा हुआ दिखाई देगा। ये आप ताला आप देख सकते हैं और हम कैमरे को जूम भी करके आपको दिखाते हैं। एक दो तीन, यानी एक दो नहीं बल्कि कई यहाँ पर देखिए ताले आपको एक ही दरवाजे में कई ताले आपको नज़र आएंगे। तीन ताले लगे हुए हैं कमोबेश। पीछे भी जो मकान है ऐसे ही जो अधिकतर मकान है उसमें आपको ताले लगे हुए दिखाई देंगे। चूँकि बाढ़ आ गई है और लोगों ने यहाँ से पलायन कर दिया, अपने रिश्तेदारों के यहाँ शरण ले लिए। ये जो आप पीले रंग की बिल्डिंग देख रहे हैं ये प्राथमिक विद्यालय, और हर साल ऐसे ही आज से ही इस प्राथमिक विद्यालय को भी बंद करना पड़ा। कुछ लोग हैं, पूर्व पार्षद भी हमारे साथ हैं, शिवाजी शुक्ला जी, और तमाम लोग हैं जो यहाँ पर सुबह टहलने के लिए आते हैं। ये एक ग्रामीण हैं, हम उनसे भी बात कर लेते हैं। बताइए क्या नाम है, कहाँ के हैं?
हम शिवनाथ साहनी हैं, बहरामपुर के।
यही आप पीछे आपका भी घर है यहाँ पे?
जी।
ये बताइए किस तरह की स्थिति अभी गांव में है और क्या प्रशासनिक मदद मिल पाई है?
प्रशासनिक मदद सर कुछ नहीं मिला है। कहने की मतलब ये है कि स्कूल स्कूल बंद हो गया है, बच्चों को आंगनबाड़ी में पढ़ाया जा रहा है और उनको व्यवस्था होनी चाहिए। स्कूल में देखिए कितना पानी लगा हुआ है, तो प्रशासन का कुछ व्यवस्था होना चाहिए ना, कहीं नहीं है इस गांव से उस गांव तक।
तो अधिकारी तो कह रहे हैं नाव की व्यवस्था की गई है, राशन पानी का भी जो है जो कॉन्ट्रैक्ट है हो गया, कह दिया गया कि राशन पानी मुहैया कराया जाए। कोई सुविधा मिली आप लोगों
जी नहीं, कोई सुविधा नहीं मिला सर। यहाँ सब लोग भूखों परेशान हैं, भूख से।
और कितने लोग देखिए बंधे पा गए हैं, ताला घर में बंद करके और उस ताला को देखने जाना पड़ता है। तो थोड़ा देख लिया जाए कोई तोड़ा उड़ा तो तो इस परेशानी में बच्चे बहुत परेशान हैं और प्रशासन का कोई मदद मिलना चाहिए, क्योंकि हर साल मिलता था, अब की बार पता नहीं क्यों नहीं मिल रहा है।
अच्छा, इतना पानी जैसे इस जुलाई के महीने में जब बीच का समय चल रहा है जुलाई का, तो 12-15 तारीख के बीच में इतना पानी कभी दिखा था?
नहीं सर, इतना पानी नहीं, अचानक ऐसा हुआ है ना। ये लोग बताते हैं कि नेपाल का पानी छोड़ा है, जो खतरे से निशान से ज़्यादा जा रही है। अब इससे ज़्यादा होगी तो समझ लीजिए कि बहुत बुरी हाल होगी। और प्रशासन को ध्यान देना चाहिए, नाव कम से कम देना चाहिए। नहीं बड़ी नाव है तो छोटी ना दीजिए, कम से कम बच्चे आप आराम से आए जाए।
खतरा भी खतरा हो गया, इसलिए भी पलायन कर दिया ज़्यादातर लोगों ने। आप लोगों के परिवार कहाँ है?
हम लोग के परिवार बंधे पर है और बंधे पे ही अपना बिता रहे हैं और खाली ताला देखने के लिए घर जाना पड़ता है कि देखा जाए कोई नुकसान तो नहीं हुआ। तो नुकसान तो यही है कि मतलब आने जाने का दिक्कत है, प्रशासन को नाव देना चाहिए। नहीं बड़ी नाव दे तो छोटी नाव दें।
अंठानवे की बाढ़ आपने देखी थी, जिस तरह भयावह जल प्रलय हुआ था, तो लग रहा है उससे खतरनाक स्थिति हो सकती
जी सर, बढ़ अब जैसा बढ़ रही है तो अंठानवे से ज़्यादा भी हो सकता है। हाँ, क्योंकि खतरा निशान पार कर गई है। बस आपकी समझ लीजिए पाँच फीट बाकी है, तो घर में सब घर लिंटर पर रहना पड़ेगा।
है। ये देखिए तस्वीरें भी आपको दिखा देते हैं। यहाँ देखिए आपको लोग दिखाई देंगे किस तरह से आ रहे हैं, पानी में जान जोखिम में डाल के इन लोगों को आना पड़ रहा है। पीछे देखिए अभी जो गांव है वहाँ से थोड़ा पानी अभी कम है, लेकिन अधिकतर ऐसे घर हैं जहाँ से लोगों ने पलायन कर दिया है और बंधों पर शरण ले ली। और दावा जो किया जा रहा है प्रशासन की ओर से, वो दावे यहाँ पर पूरी तरह से झूठे साबित हो रहे हैं, चूँकि ना यहाँ पर लोगों को राशन मिला है और ना ही नाव की व्यवस्था हुई है। यही वजह है कि लोग बंधे पर शरण ले लिए हैं, चूँकि अब जब सरकारी सुविधाएं नहीं मिलेंगी तो उनको पलायन को मजबूर होना पड़ रहा है। पूर्व पार्षद भी हमारे साथ हैं शिवाजी शुक्ला जी, और तमाम लोग हैं जो यहाँ पर सुबह टहलने के लिए आते हैं। तो जान लेते हैं, शिवाजी, आप पूर्व पार्षद भी हैं, तो ये बहरामपुर दक्षिणी का जो इलाका है और कितनी राप्ती बढ़ती हुई दिख रही है यहाँ पे?
लगातार इधर तीन चार दिनों से इस गांव के अंदर पानी घुस गया, स्कूल बंद हो गए। पूरे देश में शिक्षा, सर्व शिक्षा अभियान मार रुपये धन खर्च का किया जा रहा है। और योगी जी का ये शहर है, यही योगी जी के मंदिर से लेकर के मुश्किल से दो किलोमीटर की दूरी पे ये प्राथमिक विद्यालय बहरामपुर है। यहाँ के बच्चे पढ़ रहे कि नहीं पढ़ रहे हैं, इनको मध्याह्न का भोजन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। और सुबह हम लोग आते हैं, ये विद्यालय तीन चार दिनों से लगातार बंद है, लेकिन कोई भी इन गरीबों की सुध लेने वाला नहीं है।
और नहीं तो जितने घर हैं, इन घर के लोगों को भोजन नसीब हो रहा नहीं हो रहा है, कोई नहीं झांकने वाला, कोई नहीं प्रशासनिक अधिकारी, डीएम, एसएसपी, नगर निगम, कोई भी झांकने नहीं आया। ये सभी लोग घरों को छोड़ करके और भाग चले हैं, बंधों पे रह रहे हैं। इनके पास आज की तारीख में भोजन की व्यवस्था नहीं है, घर इनका सुरक्षित है और बच्चे अपने अपने घरों से निकल करके जा करके बंधों पर रह रहे हैं, स्कूल बंद हो चुका है। बहुत बुरी हालत है, लेकिन कोई प्रशासनिक अधिकारी झांकने वाला नहीं है। ये तो अखबार और आप जैसे एबीपी न्यूज़ जैसे चैनलों की देन है कि लोगों की निगाहें पड़ जा रही हैं, वरना गोरखपुर शहर के अंदर रहने वाले लोग जानते हैं कि जैसे सिक्स लेन फोर लेन बन रहा है, ऐसे बहरामपुर के लोग भी रह रहे होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। इस
अच्छा, बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं कि नाव की व्यवस्था की गई है, लेकिन ये बहरामपुर अभी हम लोग बात कर रहे थे तो पता चला कि यहाँ जो निजी नाव है वही खाली लोगों के पास एक आध है और तीन तीन ताले लगे हुए हैं, पलायन भी करना पड़ा।
कुछ लोग कुछ लोगों के पास। कुछ लोगों के पास है नाव, व्यक्तिगत नाव है जो गांव में अपना आने जाने काम करते हैं। सरकारी व्यवस्थाएं नहीं है, नहीं के बराबर है।
अच्छा, ताले तीन तीन लगे हुए दिख रहे हैं, लोग पलायन भी कर गए हैं।
तो अपनी सुरक्षा के व्यवस्था के नाते उन्होंने अपनी तीन तीन ताले, भाई अपने मकान को भी बचाना है, पूंजी को भी बचाना है, व्यवस्था भी देना है। अब चूंकि सांप और गोज बिच्छू सब लोग ऊपर आ जाते हैं, इसलिए उन्होंने अपनी मजबूरी में छोड़कर वो चले गए हैं बच्चों को देखभाल के लिए, अपने परिवार के लिए। यही वस्तु स्थिति है यहाँ पे।
देखिए, स्कूल जाना होता है बच्चों को और ये समस्या रहती है, दो चार होना पड़ता है। यही वजह है कि लोग यहाँ पर अपना घर छोड़कर पलायन कर गए। ऐसे ही अधिकतर घरों घरों पर ताला है। और बात कर लेते हैं, सर ये बताइए क्या लग रहा है जिस तरह के हालात दिख रहे हैं?
हालात तो यही दिख रहा है कि पानी बढ़ती जा रही है और स्थिति बड़ी गंभीर बनती जा रही है। सब लोग अपने घरों को छोड़ चुके हैं, स्कूल कॉलेज भी बंद हो गया है। अब सरकार को यहाँ पर ध्यान देना चाहिए।
अच्छा, लगातार दावे हो रहे हैं कि जो व्यवस्था है वो की जा रही है। यहाँ तस्वीरें भी दिखा देते हैं। ये देखिए, यहाँ पर घर पे ताले लगे हुए दिख रहे हैं। तो कैसे माना जाए कि जो व्यवस्था के दावे कर रहे हैं कि राशन पानी और नाव की व्यवस्था की गई है वो पूरी है?
कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, कहीं कुछ नहीं पूरा हुआ है। सब यहाँ पर ऐसे पड़ा हुआ है खाली खाली, सब लोग अपने घर छोड़ जा चुके हैं।
अच्छा, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की बात की जा रही थी कि आ, सारी व्यवस्था की गई, वो कुछ दिख रहा है?
हाँ, एनडीआरएफ की गाड़ियाँ आई हुई हैं जो वहाँ पर लगी हुई हैं घाट पर। अब वो लोग क्या कर रहे हैं तो हमें नहीं दिखाई दे रहा है।
अच्छा, लोग दिख रहे हैं या उससे ज़्यादा ताले दिख रहे हैं?
ताले ज़्यादा दिख रहे हैं, लोग तो दिख ही नहीं रहे हैं।
लोग लापता है,
पानी दिखाई दे रहा है, जलकुंभी दिखाई दे रही है, पानी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है।
मगरमच्छ दिखाई दे रहे हैं।
अच्छा, ये राप्ती आपको कितना लग रहा है, कितनी बढ़ी हुई दिख रही है?
राप्ती लगातार इधर बहुत तेजी से हर रोज लगभग एक फीट, दो फीट, तीन फीट बढ़ते ही जा रही है और खतरे के निशान से ऊपर जा चुकी है।
क्या लग रहा है, अंठानवे की बाढ़ भी आपने देखी होगी जिस तरह तबाही मची थी, लग रहा है कि समय से पहले पानी ज़्यादा आ गया।
हाँ अंठानवे की बाढ़ समय से पहले आ जाएगी। जितना गर्मी तेज पड़ी है उतना ही तेज बरसात और बाढ़ का पानी भी आएगा और बुरा हाल होगा। और अगर प्रशासन ने बहुत जल्दी इन गरीबों की तरफ, इन बस्तियों की तरफ ध्यान नहीं दिया तो और बुरा हाल होगा।
देखिए अंठानवे की बाढ़ लोगों ने देखी है, दुश्वारियाँ दिखाई दे रही हैं अभी से, क्योंकि अभी शुरुआत है और ऐसे में दिक्कत काफ़ी लोगों को हो गई है। लेकिन जो लोग हैं यहाँ पर, क्या लग रहा है कितना पानी दिख रहा है और क्या लग रहा है अंठानवे की बाढ़ का भी रिकॉर्ड टूट जाएगा क्या इस बार?
अंठानवे की बाढ़ का मुझे उतना अनुभव नहीं है बट लग रहा है कि जो बारिश है और जिस तरह से पानी का जल भराव बढ़ रहा है तो हो सकता है उस लेवल का पानी है कि लोगों को परेशानियाँ हो सकती हैं। और जो कि यहाँ गोरखपुर में और भी क्षेत्रों में बाढ़ का प्रकोप आ रहा है, जो नदी से सटे हुए क्षेत्र हैं। और यहाँ पे देखिए विद्यालय हैं, पहले मैं आता था मॉर्निंग में तो बच्चे जाते थे और ये चार पाँच दिनों से कोई बच्चा नहीं है और कोई लोग भी नहीं दिख रहे हैं और पूरा सबके घर में ताले बंद हुए हैं, नज़र आ रहे हैं। और सब लोग मतलब पहले दिखते थे, अब तो कोई दिख भी नहीं रहा है इस गांव में।
तो अच्छा लग रहा है कि इससे पहले मतलब इस अगर बात करें हाफ अभी मतलब आधा जुलाई नहीं बीता है, इतना पानी कभी देखा था?
नहीं, इतना पानी कभी पहले नहीं देखा था। पहले तो मतलब मैं आता था तो बारिश कमी पानी दिखता था, लेकिन चार पाँच दिन से रोज़ वाटर लेवल बढ़ता ही जा रहा है।
वाटर लेवल बढ़ रहा है। आइए आपको थोड़ा आगे बढ़ के भी तस्वीरें दिखा देते हैं। ये देखिए भाई साहब, आप आए हैं घूमने के लिए, ये बताइए कितना पानी दिख रहा है इधर दूर तक आप?
बहुत पानी दिख रहा है यहाँ पे।
तो पहले कभी इतना पानी देखा था जुलाई अभी 10-12 तारीख के बीच में?
नहीं अभी नहीं देखा था यहाँ फ़िलहाल बहुत ज़्यादा पानी है।
तो देखिए ये आपको पानी दिखा देते हैं कितना यहाँ पर वाटर लॉगिंग दिख रही है। बाढ़ का ये पूरा प्रकोप है, चूंकि आप पीछे रोहिन है, रोहिन के ठीक पहले नेपाल की जो पहाड़ी नदियाँ वहाँ से पानी आ रहा है और उसके बाद ये राप्ती नदी आपको दिखाई दे रही है जो दक्षिणी बहरामपुर में पानी आ रहा है और लोग पलायन कर गए हैं, लोग कम यहाँ दिखाई दे रहे हैं और लोगों से ज़्यादा यहाँ पर एक एक घरों पर कई कई ताले लगे हुए नज़र आ रहे हैं। चूँकि बाढ़ से भी बचना है और जो जो सांप बिच्छू का खतरा है उससे भी बढ़ना है और लोगों को यहाँ पर यही लग रहा है कि इस बार ऐसा ना हो कहीं कि अंठानवे की बाढ़ का रिकॉर्ड टूट जाए। नीरज श्रीवास्तव, ABPLIVE, गोरखपुर।